नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
माननीय राज्यपाल श्री सी.पी. राधाकृष्णन ने आज विनोबा भावे विश्वविद्यालय में जनजातीय अध्ययन केंद्र के नवनिर्मित भवन का उद्घाटन किया। उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए कहा कि झारखंड की संस्कृति ऐतिहासिक एवं गौरवशाली है। इस गौरवशाली संस्कृति को बढ़ावा देने में यह सेंटर अहम भूमिका निभाएगा। राज्यपाल महोदय ने कहा कि झारखंड की धरती पर आबा भगवान, बिरसा मुंडा, सिद्धो कानू, चांद भैरव, फूलो झानो, जतरा उरांव समेत अनेक महापुरुषों ने देश एवं समाज के लिए अपना सर्वस्व न्योछावर कर दिया। भगवान बिरसा मुंडा की जन्मतिथि पर 15 नवंबर 2023 को माननीय प्रधानमंत्री जी उनकी जन्म स्थली उलीहातू जाकर श्रद्धांजलि अर्पित की। उन्होंने जनजाति समुदाय के उत्थान के लिए कई योजनाओं की शुरुआत भी की। उनके द्वारा भगवान बिरसा मुंडा जी की जयंती को जनजाति गौरव दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया गया। राज्यपाल महोदय ने कहा कि सामाजिक आर्थिक प्रगति में ज्ञान की अहम भूमिका होती है। ऐसे में जरूरी है कि अधिक से अधिक युवा उच्च शिक्षा ग्रहण करें। उन्हें खुशी हो रही है कि जनजाति समुदाय के युवा भी तेजी से जागरूक हो रहे हैं। उन्होंने युवाओं से आह्वान किया कि अपना लक्ष्य निर्धारित करें और लक्ष्य की ओर मेहनत एवं लगन से आगे बढ़े, सफलता निश्चित रूप से मिलेगी। उन्होंने कहा कि इसका अप्रतिम उदाहरण भारत की माननीय राष्ट्रपति श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी है। उन्होंने विषम परिस्थितियों में भी पढ़ाई की और कॉलेज जाने वाली गांव की प्रथम महिला बनी। राज्यपाल महोदय ने कहा कि जनजातियों की कला, संस्कृति, लोक साहित्य, परंपरा एवं रीति रिवाज समृद्ध रही है। जनजाति समाज में दहेज प्रथा नहीं है, जो काफी सुखद है। ये प्रकृति की पूजा करते हैं, जिसकी झलक इनके पर्व त्योहार में दिखती है। सरहुल एवं कर्म पर्व प्रकृति एवं मानव के अटूट रिश्ते को दर्शाता है। उन्होंने कहा कि सेंटर ऑफ ट्राइबल स्टडीज हमारे जनजातीय भाई बहनों की विभिन्न कृतियों का उल्लेख करेगा, उनकी कलाकृतियों को संरक्षित करेगा, शोध का नया आयाम खोलेगा एवं मार्गदर्शक के रूप में कार्य करेगा। राज्यपाल महोदय ने जनजातीय अध्ययन केंद्र के उद्घाटन के पूर्व शेख बिहारी मेडिकल कॉलेज हजारीबाग का भी भ्रमण किया।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।